अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. आज मैं एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसके बिना Ramzan snacks अधूरा है। तो आज मैं बनाऊंगी malpua, वो भी मावा से। तो मैंने यहाँ पे 1 cup मावा लिया है, इसे मैंने घी डाल के अच्छे से भून लिया था। उसके बाद मैंने इसे ठंडा कर लिया था। अब मैं इसे मसल मसल के इस तरह से बिल्कुल महीन कर रही हूँ ताकि ये बिल्कुल ईज़िली से मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें मैदा ऐड करूँगी। तो मैं यहाँ पे ½ cup मैदा ले रही हूँ। इसे मैं चलनी से चाल के इसके अंदर डाल रही हूँ ताकि कोई भी लम्स ना रहे इसके अंदर। उसके बाद मैं इसमें सूजी डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे 1/4 cup सूजी लिया है। सूजी मैंने कच्चा लिया है, भुनी हुई सूजी नहीं ली है। इसमें मैं 1/4 tsp elaichi powder add कर रही हूँ टेस्ट के लिए। साथ में मैं इसमें saunf ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच saunf लिया है। अब आप इसमें 1/4 cup cornflour add करें। इससे हमारा malpua बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट एंड जूसी बनेगा। साथ में मैं इसमें कुछ Saffron के thread ऐड कर रही हूँ कलर के लिए और फ्लेवर के लिए। इन सारी चीज़ों को डाल के आप अच्छे से मिक्स करें। अब मैं इसके अंदर हल्का गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। इसकी जगह पे आप दूध भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने मावा का यूज़ किया है इसलिए मैं यहाँ पे सिर्फ पानी का यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें आप पानी डाल के अच्छे से मिक्स करें जब तक कि इस तरह का बैटर बन के तैयार ना हो। उसके बाद आप इसे कुछ देर के लिए रेस्ट होने के लिए रख दें, लगभग आधे घंटे के लिए। जब तक ये रेस्ट हो रहा है तब तक हम यहाँ पे चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे 1½ cup चीनी लिया है। इसमें मैंने पानी डाला है 3/4 cup. साथ में मैं इसमें saunf और elaichi powder डाल रही हूँ थोड़ा सा फ्लेवर के लिए। Saunf और elaichi powder का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है मालपुए में, तो आप इसे ज़रूर डालें। हमें चाशनी को एक तार होने तक पकाना है, तो आप इसे बिल्कुल तेज़ आंच पे पकने दें जब तक कि हमारी जो चाशनी है वो एक तार की ना हो जाए। तो ये देखिए चाशनी हमारा बनके तैयार है। ये बिल्कुल एक तार का हो गया है। इस तरह से आप इसे चेक कर लें। लास्ट में इसमें आधा चम्मच केवड़ा water डाल के मिक्स करें। एक अच्छा सा स्मेल और फ्लेवर दोनों आएगा इसके अंदर। उसके बाद आप गैस के फ्लेम को बंद कर दें। हमारा बैटर भी अच्छे से तैयार हो गया है। इसे दोबारा से मिक्स करें। अगर आपको बैटर ज़्यादा थिक लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी क्योंकि मुझे बैटर जो है वो ज़्यादा थिक लग रहा है। मैं यहाँ पे हल्का गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। इसे डाल के मैं अच्छे से मिक्स करूँगी जब तक जो बैटर है वो इस तरह से पतला ना हो जाए। तो देखिए इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, इतना करना है कि ये पैन में जाते ही अच्छे से फैल जाए अपने आप। तो मैंने यहाँ पे घी ले लिया है। घी को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें जो malpua का बैटर है वो डालूंगी। तो आप देखेंगे ये डालते ही अपने आप इस तरह से थोड़ा सा फैल जाएगा। तो आप इसे डाल लें। 2 से 3 malpua एक बार में तैयार हो जाता है। तो मालपुए को डाल के मैं इसे अच्छे से फ्राई करूंगी जब तक कि ये ऊपर ना आए तब तक आप इसे पलटे ना, ये अपने आप फ्लोट होने लगता है जब वो नीचे से अच्छे से पक जाता है। तो देखिए ये बैटर अपने आप ऊपर आ गया। इसका साइड आप चेंज कर दें। इसे दोनों साइड से इसी तरह से आप फ्राई करें गोल्डन ब्राउन होने तक। ये बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनके तैयार होता है।
उसके बाद आप इसे चाशनी में डाल दें, निकाल के डायरेक्ट पैन से निकाल के आप इसे चाशनी में डालें ताकि वो चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। कुछ देर आप इसे चाशनी में छोड़ दें। चार से पाँच मिनट बाद आप इसे चाशनी से निकाल के इसी तरह से इसे सर्व करें। गरम-गरम ये काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ पे सिंपली एक के ऊपर एक रख के इसका प्रेजेंटेशन किया है। मैं अलग-अलग प्रेजेंटेशन का स्टाइल अपने वीडियो में शेयर करती रहती हूँ, तो आप उसे ज़रूर देखिए और बताइए आपको मेरी प्रेजेंटेशन कैसी लगती है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा चाशनी डाला है तो कितना टेस्टी लग रहा है। मैं अपने चैनल पे और भी रमज़ान के रेसिपीज़ की वीडियो लेकर आती रहूँगी, तो आप मुझे ज़रूर फॉलो करें। इस रमज़ान आपको बहुत ही अलग-अलग और यूनिक रेसिपीज़ मिलेगी। आप मेरी वीडियो किस जगह से देख रहे हैं नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।